आज हेलन नियोक सिटी के अपने अपाट्मनों में लोटी है इस अपाट्मन को अपने बॉइफिंड मारको के साथ शेर गरती है कोई दूनों के बाद हेलन बिमार होई है इसकी वज़य है उसका अबोर्शन कराना वो भी बड़े अनहाईजिनिक तरीके से इस कहानी में बॉबी भी है बॉबी नेचर वाइज बड़ा फ्रेंडली है पर वो छुटी मुटी ड्रग डिलिंग करता है मारको को बॉबी को कुछ पैसे लोटाने है बॉबी मारको के प्रति तो काफी हार्श है पर हेलन के लिए बड़ी सॉफनिस रखता है वो उसके हेल्थ के प्रति भी काफी कंसरंड है हेलन से मिलने बॉबी होस्पिटल में जाता है यहां से डिस्चार्ज होने के बाद हेलन अपने टूटे और बिखरे परिवार के पास जाने का फैसला करती है पर बॉबी उसे इंप्रेस करने में लगा है हेलन भी बॉबी की बातों से इंप्रेस होने लगी है पहले तो अपनी फैमिली के पास लोटना चाहती थी पर बाद में बॉबी के घर में मूव इन कर गई है पर वो बॉबी को ड्रक्स लेते हुए देखती है वो उससे इस बारे में पूछती है बॉबी कहता है मैं कोई एडिक नहीं हूँ बस थोड़ा थोड़ा इस्तिमाल करता हूँ अब धीरे धीरे दोनों में केमिस्ट्री डेवलप होने लगी है पहले तो बॉबी हेलन को अपने साथ ही चीकों से मिलाता है जब हेलन और बॉबी साथ में रेस्ट्रेंट में जाते हैं तब बॉबी यहां अपने आपको बड़ा चढ़ा कर बताता है वो कहता है मैं जब 10 साल का था तभी से हैंस हूँ अब हेलन भी धीरे धीरे मारकों को भुला कर बॉबी से इंप्रेस होने लगी है तब यहां सैमी आजाता है सैमी बॉबी के साथियों में से एक है इस तरह बॉबी अपने कई साथियों से हैलन को मिलाता है यहां इस रेस्टरेंट में बॉबी का भाई हैंक भी आता है हैंक छोटी मोटी चुरिया करता है बॉबी बॉबी से उसके बारे में पूछता है बॉबी हैंक से कहता है हेलन सिर्फ मेरी है इसके बाद हैंक हेलन के साथ सिर्फ एक अजनभी के तरह बात करता है यह शर्मन स्क्वेर है इसे निडल पाक भी कहा जाता है यहाँ पर mostly drug addicts मिलते हैं hangout करते हैं एक दूसरे से drugs लेते हैं और फिर high होते हैं बॉबी हेलन को अपने कई साथियों से मिलाता है अब धीरे धीरे हेलन भी बॉबी के दोस्तों को जानने और समझने लगी है वो देखते हैं कि किस तरह बॉबी के साथ ही drugs को अपनी body में inject करते हैं अब हेलन इन सब से बाते भी करती है घर पहुँचकर हेलन और बॉबी हम बिस्तर होते हैं बॉबी हेलन से कहता है तुम सिर्फ मेरी हो हेलन इस बात पर मुस्कराती है इसके बाद दोनों फिर से अपनी वासना की आग को ठंडा करते हैं अब अक्सर दोनों निडल पार्क में हैंग आउट करते हैं आज की रात हेलन बॉबी से हम बिस्तर होने के एकसा जाहिर करती है बॉबी नशे में है वो अपने बॉडी को मुझ भी नहीं कर पा रहा वो इन सब से इंकार करता है लियाज हेलन उसकी बातों को मान लीती है अगली सुबह यहां का ओनर बॉबी से रेंट मांगना शुरू करता है बॉबी कहता है मेरे पास रेंट के पैसे नहीं है और तुम इस कबार खाने के पैसे मांग रहे हो उल्टा तुमें मुझे पैसे देने चाहिए यहां रहने के हेलन देखती है कि किस तरह बॉबी के साथ ही हेरोईन को अपनी बोडी में इंजय करते है यह इसे एक रिच्वल की तरह फॉलो करते है अब दोनों को जगह खाली करनी पड़ी है मजबूरन ये एक सिलिजर में मूविन कर गए है रात को जब भी हेलन बोबी से जिसमानी समंद बनाना चाहती है बोबी नशे में सोया रहता है इन सब से हेलन अब अनकमटेबल होती जा रही है एक शाम बोबी हेलन से कहता है क्या तुम मेरे लिए एक काम कर सकती हो हेलन इसके लिए ना नहीं कर पाती बोबी उसे अपने डिलर फ्रेडी से हेरोईन लाने को कहता है हेलन पूछती है कि पैसे कहां से आएंगे बोबी हेलन से कहता है तुम उस डिलर के साथ सो जाना तब ही वो मेरे को हिरुन देगा हेलन इसके बार डीलर के पास पहुंचती है यहां वो फ्रेडी के बारे में पूचती है पर यहां का शक्स उसे कुछ भी बता नहीं रहा इतने वह यहां पुलिस आफिसर पहुंचता है इस डिटेक्टिव का नाम हौच है वो हेलन को अरेस्ट करता है वो हेलन से कहता है तो तुम्हें बॉबी ने भीज़ा है ड्रग डीलर्स के साथ सोने और फिर उसे अपने लिए ड्रक्स लाने के लिए हौच के इस बात से हेलन यह जान चुकी है कि यह बॉबी का रोज मर्रा का काम है यानि वो लड़कियों को पटाता है फिर उन्हें डीलर्स के पास भीजता है अपने नशे के शौक को पूरा करने के लिए इसके लिए वो लड़कियों को डीलर्स के साथ सोने को भी कहता है यहां हौच हैलन से सिंपताइस करता हुआ कहता है अब मैं तुम्हें बताता हूँ कि panic in the needle park का मतलब क्या होता है panic का मतलब है कि heroin की supply कम हो गई है और जो लोग इसका नशा करते हैं वो heroin पाने के लिए अपने आस पास के लोगों से इस तरह का favor लिते हैं अपनी girlfriend's को डिलर्स के पास भीजते हैं एक वश्या के तौर पर इसके बाद होच Helen को छोड़ देता है रात को Helen फिर से Bobby से जिस्मानी संबंद बनाना चाहती है पर Bobby है जो नशे में सोया है Helen यहाँ पड़े heroin को देखती है वो इस अपने body में inject करती है इस तरह अब Helen ने भी इसका सेवन करना शुरू कर दिया है Bobby जब गली में खेल रहा है तब वो Helen को देखता है Helen को देखकर वो figure out कर लिता है कि Helen ने भी heroin लेना शुरू कर दिया है वो उसे पूछता है क्या तुम मुझे शादी करोगी Helen इसके लिए हां कर दिती है Hank Bobby से मिलकर पूछता है कि आखेर अब Bobby आगे क्या करने वाला है वो उसे एक regular job offer करना चाहता है वो उसे regular चोरी का काम सौपना चाहता है Helen इस बात से object करती है वो किती है यो खुद ही job ढूण लेगी एक दिन Bobby देखता है कि घर वे drugs कम है वो यह समझता है कि Helen इन drugs को बाहर बेच रही है इस बात वर हो Helen पर हिंसक होता है वो उसे मारना शुरू करता है Helen डर के हमारे room का दरवाजा बंद कर दीती है थोड़े दिर में Bobby को realize हुआ है वो Helen के साथ गलत behavior कर रहा है वो Helen से माफी मांगते हुए दरवाजा खोलनी के request करता है Helen डरी हुई है वो कहती है अगर मैंने दरवाजा खोला तो तुम मुझे मारोगे Bobby उसे नहीं मारने का वादा करता है Helen दरवाजा कोल दीती है Bobby हेलन को किस करना शुरू करता है दोनों इसके बाद जिस्मानी संबंद बनते है Bobby यहां बताता है कि जब वो मैज 9 साल का था तब उसने पहली बार ड्रक्स का सेवन किया था Helen ने वटेसिंग के जॉब जो शुरू की थी उसे अब बंद कर दिया है इसकी वज़ा है हुआ कि कस्टमर्स वो उसे बड़ी बतमीजी से पेश आते थे Bobby ने फाइनली हैंग के काम में असिस्स करने का वादा किया है वो यह काम शुरू करने वाला था कि उसी रात Bobby नशे में हाई हो गया हैंग Bobby पर गुस्सा होता है क्योंकि Bobby ने हैंग के प्लैनिंग पर पानी फिर दिया हैंग अगली सुपर Bobby से हल्प लेता है अपने चोरी के काम में पर यहां Bobby अरेस्ट हो गया है अब जब कि Bobby जेल में है Helen को ड्रक्स नहीं मिल रहे वो हैंग के साथ जिस्मानी संबंद बनाती है इस तरह हो हैंग से पैसे हासिल करती है जब Bobby जेल से रहा हुआ है तब हो Helen पर चोरी का एल्जाम लगाता है यहां दोनों में लड़ाई होती है Helen जब रो रही है तब Bobby उसे कहता है तुम यह बूढ़े लोगों की तरह रोना बंद करो Bobby ने अब पैसे कमाने के लिए मेजर ड्रग डिलर सेंटो से मलाकात किया है वो दिखता है कि किस तरह सेंटो के यहां ड्रग्स को अलग-अलग शीश्वों में भरा जाता है इसकी सप्लाई की जाती है वो सेंटो से कहता है कि निडल पार्क में ड्रग के डिस्टिबिशन के जिम्यदारी उसकी इधर Helen भी वैश्या बन चुगी है ज्यादा पैसे कमाने के लिए वो अलग-अलग मर्दों के साथ सूती है अब जब कि Bobby सेंटो के ड्रग को बेचने लगा है या कि रेजिरेंट्स के लिए बड़ा आसान हो गया है ड्रग स्पाना सबके पास रेलैबल सोर्स है Bobby के रूप में जो की इजली ड्रग्स और हेरोईन प्रोवाइट करा दिता है Helen ने भी ड्रग्स और हेरोईन का सेवन बड़ी मातरा में करना शुरू करती है अब धीरे धीरे उसकी हेल्थ भी खराब होती जा रही है Bobby और उसकी रिलेंशिप भी सफर कर रही है इंसा में डेटेक्टिव होज Helen पर नज़र रखता है वो Helen को पसंद करता है इसलिए हो Helen को फॉलो करता रहता है एक शाम Helen और उसका एक कस्टमर पुलिस के द्वारा अरिस कर ली जाते है होज अपने साथी ओफिसर से कहता है तुम Helen को बुक मत करो उसे छोड़ दो मैंने उसे किसी बड़े प्लैनिंग के लिए रखा है होज का साथी ओफिसर उसकी बाद मान जाता है कोई दोनों के बाद Helen को उसकी मा का खत आया है वो लित्तिय की Helen को देखने वो आने वाली है साथ में कुछ फैमिली फ्रेंड्स भी Helen के शहर आ रहे है अब Helen अपनी मा से मिलने को तयार हो रही है वो अपने चेहरे के निशान को मिटा रही है उसे बोबी के मारने से जो चोटे लगी है उन्हें भी मिटा रही है अपने कलाईयों के नसों को ढख रही है जा इंजेक्शन के निशान है बोबी भी Helen को सजने दजने में मदद करता है इसके बाद जब Helen मिलने पहुंची है तब यहां वो बजाए अपनी मदर और फैमली फ्रेंड से मिलने के वो एक कस्टमर को पिक करती है उसके साथ हमबिस्तर होती है इतने में बोबी यहां आ जाता है वो शक्स के सारे पैसे लूट लेता है और उसे यहां से भगा दीता है इसे देखकर साफ लग रहा है कि यह सब Helen और बोबी की फ्लैनिंग थी इसके बाद Helen बोबी से हमबिस्तर होने के एक्षा जाहिर करती है बोबी उसकी यह ख्वाइश पूरी कर देता है दोनों अब यहां से निकल कर कंट्री साइड पहुंचे है यहां यह एक पपी कर रखते है दोनोंने इसका नाम रौकी रखा है बोबी अकसर Helen की कलाईईयों में भी हेरोईन को इंजाय करता रहता है जब यह दोनों अपने पपी के साथ बोट में है तब पपी सम्मंदर में गिर जाता है Helen यहां रोती है गुसे में बॉबी को थपड मारती है दोनों वापस निडल पार्क आ गए है इन्होंने प्लैनिंग की है कि ये एक नई जिन्दगी की शुरुआत करें हेलन बॉबी से कहती है कि इन्हें निडल पार्क छुड़ देना चाहिए और जिन्दगी को नए सिरी से शुरू करना चाहिए बॉबी उसके इस सला को मानने से इनकार कर दिता है इन सब के बाद हेलन अपने एक्स बॉइफरेंड मारको के पास पहुची है मारको के साथ वो हम बिस्तर होती है मारको केता है कि अगर हेलन चाहे तो उसके यहां रह सकती है पर हेलन वापस बॉबी के पास आ गई है वो केती कि बॉबी को छोड़ नहीं पाई बॉबी केता है मुझे तो लगा कि तुम कभी आओगी ही नहीं पर बात में हमें पता चलता है कि Helen Bobby से ड्रग्स चुराने आई है, अब वो और भी हाई होना चाहती है, इसके लिए वो डॉक्टर के पास मुची है, यह वो जूठी दर्दवरी कहानी सुनाती है, जिसे डॉक्टर उसे कुछ पिल्स दे दे पेन किलर के रूप में, डॉक्टर Helen बार बार इन सब में मदद करने से इनकार करती रहती है, Helen अब कुछ बच्चों को ड्रग्स बीच रही है, वो भी से इने चुराती है और इन बच्चों को बीचती है, इसे वो कुछ पैसे बना लीती है, रेगुलर इंटर्वल पर वो पैसे कमाने के लिए अपने कस्टमर होच अच्छी तरह जानता है कि सेंटों तक पहुंचने का जरिया बोबी ही है, और बोबी तक पहुंचने का जरिया सिर्फ हेलन है, वो बोबी को पकड़वाने में हेलन से हेल्प मंगता है, हेलन इस बार भी इनकार करती है, हेलन का ट्रायल पेंडी है, इस वहाने होच हेल हेलन ने होच से हाथ मिलाई लिया और इस बार बॉबी को पकड़ लिया गया है हेलन और होच खड़े बॉबी को अरिस होते विए देखते हैं बॉबी हेलन के पास जाकर कहता है तुमने मुझे दुखा दिया जबकि मैं तुम्हारे साथ शादी करने वाला था इसमें बॉबी के पास से धेर सारे हेरोईन मिले है कुछ महीनों के बाद बॉबी की रहाई हो गई है बाहर हेलन उसका इंतिजार कर रही है पहली नजर में तो बॉबी हेलन को इगनोर मारता है वो यहां से जा रहा है पर हेलन उसे फॉलो करती है कुछ लमों के बाद बॉबी फिर से हेलन को accept करने को तयार है इसी नोट पर ये फिल्म समाप्त हो जाती है फिल्म में सेंटो को arrest होते वे नहीं दिखाया गया पर बॉबी के arrest और release होने से ये implied है कि सेंटो को arrest करके इस धंदे को बंद कर दिया गया और इंद में बॉबी और हेलन ने normal life शुरू कर दी सो फ्रेंस फिर मिलेंगे जिन्दगी के किसी नए mode पर